ओके, तो आज के लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि लास्ट लेक्चर में जो चीज़ हम लोगों ने पढ़ा था, क्या कौन सा टॉपिक क्लास में पढ़ा था? हमने पढ़ा था नीड फॉर मॉड्यूलेशन। तो नीड फॉर मॉड्यूलेशन की स्टार्टिंग करी थी और इसमें सबसे पहला पॉइंट आया था कि एंटीना height reduction. इसमें हमने आपको ये बताया था कि अगर हम लोअर फ्रिक्वेंसी रेंज पे हैं, जैसे कि हमारी वॉइस सिग्नल है या फिर कोई भी ऑडिबल सिग्नल है या लो फ्रिक्वेंसी signals हैं, बेस बैंड signals हैं, तो इन signals को हम डायरेक्टली बहुत दूर तक ट्रांसमिट नहीं कर सकते। और अगर हम बिना मॉड्यूलेशन के इसको सेंड करना चाहते हैं तो हमें आवश्यकता पड़ेगी कि हम एक बहुत ही बड़े, बहुत ही ऊँचे लंबे एंटीने की, एंटीना की, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। ठीक है, यहाँ पे हमने कैलकुलेशन करके दिखाया था, तो इसमें दिखा था कि एंटीना की जो height है लगभग 75 किलोमीटर की रेंज आ रही है और 75 kilometre long antenna is not practically possible. तो हम लोग क्या करते हैं, मॉड्यूलेशन कर देते हैं। मॉड्यूलेशन में हमने आपको बताया कि अगर कैरियर फ्रिक्वेंसी को ज़्यादा रख लिया जाए, कैरियर फ्रिक्वेंसी का टर्म इंट्रोड्यूस किया था। कैरियर फ्रिक्वेंसी वो फ्रिक्वेंसी होती है जिस पर हमारा मॉड्यूलेटिंग सिग्नल सुपर इम्पोज होकर ट्रेवल करता है। ठीक है, तो कैरियर सिग्नल की जो फ्रिक्वेंसी अगर सपोज करते हैं कि ये 100 मेगाहर्ट्ज है, तो इसके करस्पॉन्डिंग अगर हम एंटीना height find करेंगे तो ये लगभग 75 सेंटीमीटर आ रहा था। और 75 सेंटीमीटर मैंने बताया था इतनी height, इतना डायमेंशन होता है, इतना एंटीना पॉसिबल होता है। ठीक है, तो ये है पहला antenna height reduction. Next point हमारा आता है avoiding mixing of signals. Avoiding mixing of signals. ठीक है, ये क्या टॉपिक है या ये कौन सा पॉइंट है? ये पॉइंट ये बता रहा है कि अगर हम बहुत सारे लो फ्रिक्वेंसी signals को, n number of low frequency signals को एक साथ मॉड्यूलेट करके सेंड कर दें एक ही कैरियर पे, तो पॉसिबिलिटी ये है कि हो सकता है कि बिना बिना मॉड्यूलेशन के अगर हम signals को सेंड कर रहे हैं तो उनमें इंटरफेरेंस हो जाएगा, मिक्सिंग हो जाएगी। ठीक है, मिक्सिंग। और अगर हम मॉड्यूलेशन कर रहे हैं, मॉड्यूलेशन करने के बाद क्या होता है, फ्रिक्वेंसीज लो से हाई की तरफ ट्रांसलेट हो जाती हैं। ठीक है, तो जो हम लोग फ्रिक्वेंसी स्पेक्ट्रम पढ़ते हैं, frequency spectrum low frequency range से हायर फ्रिक्वेंसी रेंज की तरफ ट्रांसलेट हो जाता है। ठीक है, और जब कभी भी हायर फ्रिक्वेंसी रेंज पे ट्रांसलेशन होता है तो वहाँ पर जो बैंड मिलते हैं, हमारे जो स्पेक्ट्रम्स मिलते हैं, उन स्पेक्ट्रम्स में गैप होता है और वहाँ पर मिक्सिंग नहीं हो पाती, ठीक है। Mixing is a bad thing, एक ख़राब चीज़ है जो कि नहीं होनी चाहिए किसी भी signals, किसी भी एन नंबर ऑफ signals में, ठीक है। तो अगर हम बहुत सारे मॉड्यूलेटिंग signals को बिना मॉड्यूलेशन के सेंड करें, बिना मॉड्यूलेशन के प्रोसेस किए सेंड करें, तो वो उसमें मिक्सिंग हो जाएगी। और अगर हमने उसमें मॉड्यूलेशन कर दिया तो वो फ्रीक्वेंसी ट्रांसलेट हो जाएगा। ट्रांसलेट करने का मतलब किसी हायर फ्रीक्वेंसी रेंज पे चला जाएगा और हमें वहाँ पर आ, किसी भी प्रकार की मिक्सिंग नहीं मिलेगी, ठीक है। तो this is the second point, avoiding mixing of signals, ठीक। थर्ड पॉइंट पे आते हैं। थर्ड पॉइंट है, है increase the range of communication. आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि जैसे जैसे हम डिस्टेंस बढ़ाते हैं, आर बढ़ाते हैं, तो पावर घटता है, ठीक है। तो power is proportional to one, अच्छा पावर जो है वो लैम्डा के, लैम्डा स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। तो हम कहें कि the power is proportional to one upon lambda square, ठीक है। ये भी जब हम लोग फ्रिस इक्वेशन पढ़ते हैं वहाँ से ये रिलेशन आता है, ठीक है। फ्रिस इक्वेशन जब हम लोग एंटीना और डिटेल में पढ़ेंगे या फिर रडार कम्युनिकेशन और डिटेल में पढ़ेंगे या फिर सैटेलाइट कम्युनिकेशन और डिटेल में पढ़ेंगे तो वहाँ पर ये रिलेशन आता है, ठीक है। तो इसमें दिख रहा है कि power is proportional to one upon lambda square, और लैम्डा हमें पता है कि lambda is inversely proportional to frequency, ठीक है। फ्रीक्वेंसी ज़्यादा तो वेवलेंथ कम और वेवलेंथ ज़्यादा तो फ्रीक्वेंसी कम, ठीक है। तो इसमें हम ये कह सकते हैं कि अगर हम फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहे हैं तो हमारा पावर बढ़ रहा है, ठीक है। अगर if if frequency is increased, frequency बढ़ाएँगे तो लैम्डा कम होगा और लैम्डा कम होगा तो पावर बढ़ेगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि अगर हम हायर फ्रीक्वेंसी पे चले गए, समझिएगा इसको, अगर हमने मॉड्यूलेशन कर दिया तो मॉड्यूलेशन करने के बाद हमारी फ्रीक्वेंसी तो बढ़ जा रही है। अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी, अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी तो लैम्डा कम हो जाएगा, लैम्डा कम हो जाएगा तो पावर बढ़ जाएगा। इसका मतलब कि लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन पॉसिबल है, ठीक है। तो थर्ड है कि we can increase, increase the range of communication, ठीक है, या फिर कम्युनिकेशन रेंज को बढ़ाने के लिए हम लोग ये काम कर सकते हैं, ठीक है। Now fourth point, चौथा पॉइंट क्या है, ये है multiplexing is possible. Multiplexing is possible, Multiplexing possible है। अब Multiplexing पॉसिबल का मतलब क्या है समझिए। अगर जैसे हम लोग घर में टीवी देखते हैं तो उसमें हम क्या, हमारे पास क्या प्रोसेस होता है, हमारे पास मल्टीपल टीवी चैनल्स होते हैं जो कि अलग-अलग फ्रीक्वेंसी बैंड कवर किए हुए हैं, ठीक है। लेकिन हम एक ही सैटेलाइट लिंक से अपने घर में उन सभी चैनल्स को देख सकते हैं। तो ये पॉसिबल कैसे है? लिंक तो एक ही है, लिंक एक ही है। लिंक एक कौन सा है? जनरली अगर सी बैंड की बात करें तो सिक्स बाई फोर गीगाहर्ट्ज़ है, six by four gigahertz uplink और डाउनलिंक कहा जाता है। और अगर और भी के यू के ए बैंड की बात करें तो उनके भी अपलिंक और डाउनलिंक अलग-अलग होते हैं। वो हम लोग जब बाद में डिटेल में पढ़ेंगे, सैटेलाइट पढ़ेंगे तो बताएंगे। तो फिलहाल के लिए एक सैटेलाइट लिंक अगर है तो उसमें हम लोग मल्टीपल चैनल्स कैसे देख सकते हैं? इसी तरह से देख सकते हैं कि वो जो चैनल्स हैं उनकी Multiplexing करके सिंगल चैनल से सेंड कर दिया गया, उसको सिंगल पाथ से सेंड कर दिया गया। इसमें प्रोसेस होता है, जहां से सेंड करना होता है वहां पर Multiplexing होती है और जहां रिसीविंग होता है वहां डीमल्टीप्लेक्सिंग होती है, ठीक है। तो Multiplexing तभी पॉसिबल है जब हम उसको, जो हमारे स्मॉल signals हैं, जो स्मॉल फ्रीक्वेंसी signals हैं, बेस बैंड signals हैं, उनको मॉड्यूलेट कर दें। तो fourth one is multiplexing is possible, ठीक है। इसको कैसे समझेंगे? Multiplexing is possible if multiple signals can be transmitted through a single channel, ठीक है। Now fifth point is the quality of reception, ठीक है। Improved, improved quality of reception, ठीक है। इंप्रूव्ड क्वालिटी ऑफ रिसेप्शन क्या है आप सबको पता है, हमने आपको पिछले लेक्चर्स में बताया था कि आ, हमारे जो कम्युनिकेशन होता है उसमें चैनल में नॉइज इंट्रोड्यूस होती है। नॉइज क्या होता है? एक अनवांटेड सिग्नल होता है जो हमें नहीं चाहिए होता है, अनडिजायर्ड होता है। तो प्रोसेस ऐसा किया जाए, मॉड्यूलेशन ऐसा किया जाए कि कम से कम नॉइज का इंटरफेरेंस हो, और कम से कम नॉइज के इंटरफेरेंस के लिए हम लोग मॉड्यूलेशन करते हैं। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल है पल्स कोड मॉड्यूलेशन, ठीक है। और ये तो पल्स कोड मॉड्यूलेशन हो जाएगा डिजिटल ट्रांसमिशन में, और एनालॉग की बात करें तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। तो हम लोग जब डिटेल में मॉड्यूलेशन पढ़ेंगे कि ये तो नीड फॉर मॉड्यूलेशन है कि मॉड्यूलेशन की आवश्यकता क्यों पड़ रही है, जब हम लोग मॉड्यूलेशन डिटेल पढ़ेंगे तो उसमें आपको बताएंगे फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन एक प्रकार की modulation scheme analogue communication, analogue modulation में होती है, जिसमें नॉइज़ का इफेक्ट कम से कम होता है। इसका एग्जाम्पल आप अगर किसी भी ऐसे महानगर में हैं जहाँ पर एफएम सिग्नल आता है, तो आप जब उस सिग्नल को सुनते हैं तो आप बिल्कुल क्लियर सराउंड साउंड सिस्टम सुन पाते हैं जब आप ईयरफोन का यूज़ करें, उसमें किसी किसी भी प्रकार का कोई भी डिस्टॉर्शन नहीं आता है अनलेस एंड अनटिल वेदर बहुत ख़राब हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा ख़राब होता है तभी जाके इफेक्ट पड़ता है, otherwise FM is said to be more noise immune, ठीक है। तो एफएम क्या है? फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, ठीक है। तो और सेकंड वाला पार्ट क्या बताया मैंने? Pulse code modulation. Pulse code modulation digital transmission scheme है जिसमें नॉइज का इफेक्ट कम से कम होता है। तो ऑब्वियसली नॉइज का इफेक्ट कम होगा, नॉइज कम होगा, अनवांटेड कम होगा, तो क्वालिटी तो बढ़ गई। तो इसीलिए फिफ्थ पॉइंट है improved quality of reception. Reception मतलब हम उसको जब रिसीव करते हैं। तो ये पांच पॉइंट्स हमने आपसे डिस्कस किए आज के लेक्चर में, ये यही पांच पॉइंट्स हैं, इनको मैं एक बार ब्रीफली रिकॉल कर देता हूं। पहला, पहले तो हमारा टॉपिक क्या है? नीड फॉर मॉड्यूलेशन। इसमें सबसे पहले है एंटीना हाइट रिडक्शन, जो कि मैंने बता दिया, आपको समझ में आ गया होगा। सेकंड पॉइंट है अवॉइडिंग मिक्सिंग ऑफ signals, कि अगर लो फ्रीक्वेंसी signals या बेस बैंड signals को बगैर मॉड्यूलेशन के सेंड करेंगे तो उसमें मिक्सिंग हो जाएगी और सामने वाले तक नहीं पहुंच पाएगा, वो उसको विभेद या डिस्टिंग्विश नहीं कर पाएगा। तो हमें क्या करना होता है? हमें मॉड्यूलेशन करना होता है। मॉड्यूलेशन से क्या होता है? वही signals दूर बड़े फ्रीक्वेंसी पर ट्रांसलेट हो जाते हैं और वहां से इजीली हम उनको डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया avoiding of avoiding of mixing of signals. Third point है increase the range of communication. मैंने बताया कि ये एक हमारे फ्रिस इक्वेशन से ये रिलेशन आता है। और ऐसे अगर जनरल टर्म में बात करें तो जैसे हम आपसे, हम कोई भी दो व्यक्ति फेस टू फेस बात कर रहा है, समझिएगा फेस टू फेस बात कर रहा है, तो वो कितनी दूर तक बात कर सकता है? दस मीटर, बीस मीटर, चिल्लाएगा तो पचास मीटर तक, सौ मीटर तक। लेकिन सौ मीटर के बाद पाँच सौ मीटर तक अगर आवाज़ ऐसे डायरेक्टली पहुंचानी है तो कैसे जाएगा? वो केवल चिल्ला के तो नहीं पहुंचा सकता। चिल्ला के कहने का मतलब है लो फ्रीक्वेंसी पे नहीं पहुंचा सकता। तो वो क्या करेगा, चलो भाई मॉड्यूलेशन करते हैं। मॉड्यूलेशन से वो हायर फ्रीक्वेंसी पे चला गया। और मॉड्यूलेशन का बहुत अच्छा एग्जांपल आप देख ही रहे हैं कि आपके पास ये जो लेक्चर पहुंच रहा है ये मॉड्यूलेशन से ही पहुंच रहा है, ठीक है। आप किसी से मोबाइल पे बात कर रहे हैं तो वो भी मॉड्यूलेशन से ही है, जिससे आप यहाँ से दूसरे कॉन्टिनेंट तक बात कर सकते हैं, ठीक है। Now next is multiplexing is possible. ये मैंने बताया था, इसमें क्या होता है कि अगर हमें मल्टीपल signals को सिंगल चैनल से सेंड करना होता है तो इस प्रोसेस को हम लोग Multiplexing कहते हैं। और Multiplexing तभी पॉसिबल है जब हम signals को का फ्रीक्वेंसी ट्रांसलेशन कर दें या फिर मॉड्यूलेशन कर दें, ठीक है। और फिफ्थ पॉइंट है इंप्रूव्ड क्वालिटी ऑफ रिसेप्शन। इसमें मैंने आपको ये बता दिया कि नॉइज के इफेक्ट को कम करने के लिए हम आ, कुछ मॉड्यूलेशन स्कीम्स का यूज़ करते हैं। ऐसे ऐसे बहुत सारे और भी स्कीम हैं जिसमें नॉइज़ उतनी ज़्यादा रिमूव रिड्यूस नहीं हो पाती, ठीक है। तो उसके एग्जांपल्स मैंने दिए एफएम और पीसीएम। एफएम और पीसीएम, एफएम एनालॉग मॉड्यूलेशन का और पीसीएम डिजिटल ट्रांसमिशन स्कीम्स का एक एग्जाम्पल है जिसमें हम क्वालिटी ऑफ रिसेप्शन हमारा बेस्ट होता है, ठीक है। तो ये हमारा टॉपिक कवर होता है, that is need for modulation. Next lecture में आते हैं तो इसके आगे मॉड्यूलेशन को और डिटेल में समझते हैं। Okay, thank you.